नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चुठा में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सभी नातामंग दिश्मुक। दो सबसे बड़ी चेताबनी आप समझ लीजे क्योंकि ये बहुत खतरनाक इशारा कर रही है इरान के विदेश मंत्री ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इसरेल पर बहुत ही बड़ा हमला हो सकता है ये लेबनन सीरिया का बॉडर है और सामने इसरेल के टावर है टावर पर छोटे रैडार भी लगे हैं कम्मिकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलान्स कैमरे भी लगे हैं तब ही जाड़ियों में से निकलती एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है पहले राडार पर गोली फायर होती है फिर कम्मिकेशन सिस्टम थोड़ा जाता है फिर सर्विलान्स कैमरे पर गोली पड़ती है ये सब कुछ इसरेल लेबनन बॉर्डर पर हो रहा है इसरेल डिफेंस का पूरा नेगरानी स्ट्रक्चर हेजबॉला ने उखाड़ना शुरू कर दिया है लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन याहू को डरा देगा ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है यहां एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इसरेल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है एक पर देखिए हमला कैसे होता है दुआ छटता है तो इसरेल के बाकी टैंक भागने लगते हैं दूसरा वीडियो दुहेरा बॉर्डर पॉइंट से आया है यहां भी इसरेल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला हेजबुल्ला एंटी टैंक मिसाइल फायर करता है मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इसरेल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है लेबनन बॉर्डर पर इसरेल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है इसरेली टैंक के ऐसी तबाह होने की तज़्वीरें जब इरान पहुँची तो वहां की विदेश मंत्रे ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया हुसैन अमिर अब्दुल्ला हिया ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इसरेल पर बड़ा हमला हो सकता है हिद्बल्ला की तरफ इशारा करते हुए एरान ने कहा है कि अगर एरान और लिबनन ने इसरेल को जबाब नहीं दिया तो इसरेल की सेनत तहरान और बेरूत पर गल हमला करदेगी सुरत तदावूम जनायात जन्गी रजीम कुछ कुछ इसराईल अले हिसाकनान गेर नजामी गज़े हर इहतमाली मुतसवर हस इसमें कोई शक्त नहीं कि इसरेल की फोट जिस तरह से गाजा को हजारों टन बम मार कर समतल कर रही है इसने इरान को बहुत ज्यादा बेचैन कर दिया है इरान ने पूरे पश्चिमेश्या का एक एक इंच नापकर इसरेल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है इसरेल और लिबनान के बॉडर तक ले जाए और हिजबुला से एक नया फ्रंट खोल दे गाजा में पहले से ही खूब बंबारी और गोली बारी की जा रही है लेकिन हिजबुल्ला के आने से एक नया फ्रंट खुल जाएगा और दो फ्रंटों पे इसराइल पूरी लड़ाई लड़ेगा इसराइल पर हमले का खत्रा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि एरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनेई ने अमेरिका तक को छेतावनी जारी कर दी है अली खामनेई ने कहा है कि अगर घाजा में इसराइल के जल्म खत्म नहीं होए तो दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को रोक नहीं पाएगी हमास के हमले के बाद इरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गोटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है सवधी अरब, जॉर्डन और मिस्र से भी इस्रैल को करवे शब्द ही मिले है इस वक्त हिजबुल्ला भी एक्टिव है, इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है इस वक्त इराक में ISIS का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शाबी भी तयार है इस वाक्त यमन भी एक्टिव है सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलिटरी परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परिशान कर सकते हैं यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक साओधी अरब और उसके 15 साथ की देशों से योध लड़ा जिस युद में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा बिटन भी रहा और इसरैल ने भी यमन के खिलाफ मदद की अब वही यमन अमेरिका और इसरैल दोनों को ललकार रहा है युद की ऐसी ललकार ऐसा गुसा आप इस इलाके को पश्यम एशिया कहकर बुलाइए इसे खाड़ी कहिए या फिर मेडलीस नाम कितने भी हो लेकिन इस वक्ती ओक्रेन के बाद दोनिया का सबसे ख़दरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है पिछले चार दशकों से ये इलाका युद्ध देख रहा है यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान जो एक हजार किलोमीटर की रेंज दक मार कर सकती है इस मिसाइल से यमन ने सौधी अरब को कई बार डराया है इसरेल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हथियार मिल सकते है और फिर वो उसके लिए खत्रा बन जाएंगे इरान भी यही डर फैलाना चाहता है जाहिर है कि इसरेल के लिए ये ये नया फ्रंट साबित हो रहा है अब गाजा के धमाकोने हजबला के साथ एरान को युद मे कोदने के लिए तयार कर दिया है इसलिए इसरेल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है अमरीकाईगा हमन तूर के गफते अमरीकाईगा पासुरू है जिक रिएम के जी किसी भाषदा। यहोई बगुई दस्ट शमा रो बाज मीक्स दारीम, हर जनायती रो मीखाई अलिए गेर नजामियान अन्जाम बदाएद। साथ अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर एक साथ पास हजार रोकेट दागे जिसकी वज़ा से इसराइल क्या आईरों डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया। सवाल यह है कि अगर इरान इसराइल पर हमला करता है तो फिर क्या होगा। ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा? क्योंकि इरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिटरी अट्डे हैं जहां से इरान के खिलाफ हमले लॉंच किया जा सकते हैं। इसलिए कोई शक नहीं कि घाजा में युद्ध के साथ साथ अब इस्राइल से पहले उसने अमेरिका के फौजी अड्डों को अपने टार्गेट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है और इनमें कुल 40,000 से ज़ादा अमेरिकी सेनिक तैनात है इसमें कोवेट में 10 सेन अड्डे है और यहां अमेरिका के 13,000 से ज़ादा सैनिक है बहरीन में अमेरिका ने 12 अड़े बनाए है और यहां उसके 3700 से जादा फोजी तैनात है सौधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस है यहां 3000 अमेरिकी सैनिक तैनात है ओमान में अमेरिका के 6 अड़े है यहां उसके 600 सैनिक तैनात है सैयुक्त अरव अमिराथ में अमेरिका के तीन अड़े हैं और यहां उसके 5,000 सैनिक तैनाथ हैं कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है लेकिन यह अड़े भी इरान की जद्मे हैं और इस वक्त इसराइल तक उसके मिसाइलों की रेंज में आ चुका है इरान के ड्रोन की रेंज भी बढ़ती जा रही है अब पश्यमेशिया के वो इलाके भी उसकी पहुँच में हैं जहां अमेरिका के अड़े हैं और इस वक्त नेतनियाहू और बाइडन दोनों इरान की बड़ती ड्रोन पावर को लेकर काफी बॉखलाए हुए हैं। अगर इसरेल और लेबनन बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें इरान भी शामिल हो जाता है, तो समझ लीजे इन सभी अड़नों से इरान पर हमले लॉंच किये जाएंगे या फिर इरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिट्टी में मिला देगा। इरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बरदाश्ट नहीं कर पा रहा। और अब घाजा इसरेल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।